पूस्क्राइब किजिए पासी चैनल को साथी प्रेस किजिए इस बैल आइकन को लेटिस्ट मेडिकल टोपिक सबसे पहले देखने के लिए जब भी किसी फीमेल को उनका मैंशवल साइकल आता है तब उस समय जो पेन होता है उसके लिए कौन सी बैस्ट मेडिसीन होती है यही इस वीडियो में डिसकस करेंगे तो वेलकम बैक गाइस तो पासी चैम चैलन और बिना किसी डिले के आज की ये वीडियो शुरू करते हैं तो गाइस देखिये गोड्र मेंस्ट करते हैं यहेंस अग्रकाइफ लिएस सबनस्टे का जाएगऑ और इस मेंस्ट के दोरान होने वाली बलीडिंग है उस समय कई वीमेयल्स इसको पेन होता है जिसे dysmenorrhea बोला जाता है और इस condition में WHO ने बहुत सारी medicine recommended की है लेकिन इस medicine में से बहुत सारी medicine ऐसी भी है जिनके आपको काफी सारे side effects देखने को मिल सकती है लेकिन गाइज एक ऐसी medicine भी है जो की काफी safe है और बहुत सारी countries हैं जिनोंने इन medicine को approve किया हुआ है और recommended medicine होती है ये dysmenorrhea की condition को treat करने के लिए तो मैं आपको इसी medicine के बारे में बताऊंगा साथ ही कुछ घरेलू उपाई भी बताऊंगा dysmenorrhea की condition को treat करने के लिए मतलब की periods के समय होने वाले pain को ठीक करने के लिए तो guys सबसे पहले तो घरेलू उपाई की बात कर लेते हैं जो आप अपने घर पर try कर सकते हो बिना किसी medicine को use किये तो पहला जो उपाई है वो है आप गरम पानी की सिकाई कर सकते हो आपने गरम पानी को जितना आप सहन कर सको वो गरम पानी आपने कांच की bottle के अंदर डालना है और अपने pelvic reason में जहाँ पर आपको pain हो रहा है वहाँ पर आपने grounding motion से bottle से सिकाई करनी है और अब जो abdomen cavity है जहाँ पर आप सिकाई करोगे पानी की bottle के साथ वहाँ पर जो tissues हैं वो relax होंगे साथ ही blood का circulation है वो भी increase होगा अब जब tissues relax होंगे उनकी जो elasticity है वो increase होगी जिससे आपको relief मिलेगा ओकी जो दूसरा उपाई है वो है तुलसी की चाई या फिर अद्रक की चाई तुलसी और अद्रक की चाई में काफी सारी ऐसी property पाई जाती है जो कि आपको mensual cramps में होने वाले धर्द को कम करती है तो आप तुलसी की चाई या फिर अद्रक की चाई को भी ट्राई कर सकते हो तीसरा घरे लूप आए है वो है apple cider vinegar mother form में आपने लेना है और आपने apple cider vinegar जिसे हिंदी में सिर्का बोलते हैं सेब का सिर्का आपने इस की quantity दो चम्मच एक ग्लास पाने में लेनी है और mensual cycle के दोरान होने वाले pain के time आपने apple cider vinegar को use करना है तो ऐसे भी आप अपने periods में होने वाले pain जिसे dysmoneria का जाता है उसको आप treat कर सकते हो easily ओके गाईज आप बात करते हैं सबसे safe medicine की तो गाईज सबसे safe medicine eyebrow profane होती है और अगर आपकी body weight 60 kg से नीचे है तो आप 400 mg की tablet को use कर सकते हो और अगर आपका body weight 60 से जादा है तो आप 600 mg की tablet को use कर सकते हो अगर जादा pain है तो दिन में 2 बार से 3 बार अप ले सकते हो लेकिन अगर आपको कम pain है तो आप दिन में 1 बार भी इस tablet को use कर सकते हो हाँ पर मैं कई लोगों का doubt दूर करना चाहूंगा कि देखिए pain killer का use जो non-stellar anti-inflammatory drug की property की जितनी भी medicine है चाहे वो paracetamol हो या फिर diclofenic हो या फिर ibuprofen हो मतलब कि हमारी brufan tablet हो अगर आप इन tablets को महिने में 2 या 3 बार यूज़ कर रहे हो तो कोई problem नहीं है इसके इतने major side effects देखने को नहीं मिलते ठीक है लेकिन अगर आप इस tablet को regularly daily basis पर सालों तक यूज़ करते हो तब इन tablets का side effects देखने को मिलता है तो यहाँ पर अगर मैं इसका conclusion बताओं तो आप अपने period cycle के दोरान किसी भी non-steroid anti-inflammatory drug को यूज़ कर सकते हो लेकिन आपने combination form में इन tablets को यूज़ नहीं करना है जैसे paracetamol, ibuprofen या फिर paracetamol, diclofenic ठीक है या फिर nimesulide और paracetamol ऐसी combination drugs का यूज़ नहीं करना है ठीक है और सबसे safe मानी जाती है बूफन tablet और WHO ने भी recommended किया हुआ है इसको mensual cramps को treat करने के लिए मतलब कि dysmonorrhea की condition को treat करने के लिए ओके तो इसकी जो dose है वो दिन में आप तीन बार ले सकते हो maximum अगर आपका weight 60 kg से ज्यादा है 600 mg की tablet अगर 6 अगर आपका weight 60 kg से नीचे है तो आप 400 mg की tablet को use कर सकते हो वो अपके pain पर depend करता है कि आपको कितना pain हो रहा है तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफी useful होगी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like कर देना अगर आप हमारे चलन पर नए है तो चलन को subscribe करके bell icon को भी press कर देना